Dear students welcome to GATE Academy. So आज एक बहुत ही स्पेशल इंटरव्यू में आपके लिए एक इंटरव्यू सेशन आपके लिए लेके आ रहा हूँ। मेरे साथ हैं GAURAV KUMAR, all India rank one GATE 2022 in electrical branch. Gaurav, welcome to GATE Academy and many many congratulations.
Thank you thank you sir, thank you so much.
So आज uh, हम डिस्कस करेंगे गौरव की जर्नी ऑल इंडिया रैंक वन तक कैसी रही है, आ, कैसे ये GATE ACADEMY से कनेक्टेड रहे हैं और उसके अलावा भी इन्होंने आ, जो जो भी प्लानिंग किया है, जो भी प्रिपरेशन किया है, जो भी इनकी स्ट्रेटजी है, आ, सब कुछ आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे। सो जस्ट एक गौरव, आ, थोड़ा सा बेसिक आप इंट्रोडक्शन अपने बारे में बता दीजिए कि आप कहाँ से हैं, कौन से कॉलेज से आप हैं एंड थोड़ा सा सो दैट हम स्टार्ट करें।
तो मैं बिहार शरीफ से हूँ। तो बिहार शरीफ एक बिहार में एक छोटा सा शहर है। तो मैंने अपना जो टेंथ एंड ट्वेल्थ दोनों किया था वो बिहार शरीफ से ही किया था। तो टेंथ मैंने किया है फ्रॉम सेंट जोसेफ एकेडमी और ट्वेल्थ किया है फ्रॉम आरपीएस। और मेरी बी हुई है from BIT Patna in electrical and electronics engineering in 2020। मैं 2020 का पास आउट हूँ।
ओके, सो, uh, जब आप इंजीनियरिंग कर रहे थे तो पहली बार आपको ये थॉट कब आया और कैसे आया कि आपको GATE exam देना है?
सर स्टार्टिंग में मैंने सेकेंड ईयर में डिसाइड कर लिया था कि मैं GATE का एग्ज़ाम दूँगा और सेकेंड ईयर के एंड में मैंने स्टार्ट किया था GATE का प्रिपरेशंस, क्योंकि मेन मेरा रीज़न था कि मुझे आइदर पब्लिक सेक्टर्स या फिर एमटेक में जाना था, क्योंकि सॉफ्टवेयर जॉब में मैं नहीं जाना चाहता था।
ओके, ओके, हम्म,
तो मेरा मेन एम यही था कि मुझे पी एस यूज़ में जाना था, इसीलिए मैंने GATE स्टार्ट किया था।
ओके, एंड उसके लिए GATE exam आपको देना था।
Yes sir.
ओके, तो जब आपके माइंड में आया कि GATE अब मुझे देना है तो उसके लिए आपने फिर कैसे प्लानिंग की, क्या रिसोर्सेज का यूज किया और आपने कैसे अपने लिए अरेंजमेंट्स किए कि कहाँ से पढ़ना है एंड ऑल दैट?
स्टार्टिंग में था कि जब उस टाइम मैंने मेनली यूट्यूब लेक्चर्स फॉलो किए थे, तो यूट्यूब में उस टाइम था कि जो भी लेक्चर्स आते थे मेनली GATE ACADEMY के ही आते थे, तो वहाँ से मैंने स्टार्ट किया था थोड़ा थोड़ा पढ़ना। तो जैसे मैंने कंट्रोल हो गया, नेटवर्क्स हो गए या फिर एनालॉग हो गए, वहाँ से मैंने धीरे धीरे स्टार्ट किया था प्रिपरेशन, तो वैसे मैंने स्टार्ट कर दिया फिर।
ओके, आ, फिर GATE ACADEMY का जीडी कोर्स से आप पढ़े हैं तो आ, क्या आपने कैसे डिसाइड किया कि GATE ACADEMY का ही जीडी कोर्स आपको चूज करना है?
हाँ सर, एक्चुअली था कि मैं ऑलरेडी GATE ACADEMY से पढ़ चुका था, तो मेरी थोड़ी सी थी कि मुझे ट्यूनिंग हो चुकी थी, क्योंकि ढांडे सर से मैंने पढ़ा था, तो वो जो सब्जेक्ट वो पढ़ाते थे तो वो मुझे काफ़ी अच्छा लगता था, तो इसीलिए मैंने GATE ACADEMY का लिया, क्योंकि ऑलरेडी मुझे पता था कि वो कैसे पढ़ाते हैं, तो ऑलरेडी मैच थी।
ओके, ऑलरेडी एक फ्रीक्वेंसी मैचिंग थी, आप सेटिस्फाइड थे और तो आपको लगा कि आसान होगा आपको मैचअप करना।
हाँ, मैचअप करना।
ओके, क्योंकि काफ़ी चीज़ आप यूट्यूब से भी पढ़ चुके थे तो उसको कंप्लीट करने में आपको आसानी होती। ओके ग्रेट। सो ट्वेंटी में आपने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया, उसके बाद ट्वेंटी वन भी आपने अटेम्प्ट किया और ट्वेंटी टू भी अटेम्प्ट किया। सो एक जर्नी थोड़ी सी लॉन्ग रही है बट बहुत ही फ्रूटफुल रही है क्योंकि एट दी एंड आपने जो एंड किया वो ऑल इंडिया रैंक वन से किया। तो हम mainly all India rank one जब आप लेके आए 2022 में, उसमें आपने कैसे पढ़ाई की, मेनली उस पर फोकस करेंगे। बट इन शॉर्ट थोड़ा सा आप ये बता दीजिए कि जब आपने 20 और 21 का गेट दिया तो क्या आपको कमी रही होगी जो आप इतना सुपर्ब रैंक नहीं ला पाए, और फिर आपने उसको कैसे अकम्प्लिश किया गेट 2022 में?
एक्चुअली सर मेन था कि जब मैंने ट्वेंटी का अटैम्प्ट दिया था तो उस टाइम मेरी प्रैक्टिस उतनी ज़्यादा थी नहीं। ऑल्दो मैंने सब्जेक्ट सारे अच्छे से कंप्लीट किए थे, पर एटलीस्ट कुछ ना कुछ कमियां रह गई थी और उसके कारण मैंने काफ़ी ज़्यादा सिली मिस्टेक्स कर दी थी जो मेन एग्जाम में था। इवन ट्वेंटी वन में ही सेम हुआ। तो इस बार था कि मेरी प्रैक्टिस काफ़ी ज़्यादा थी, प्रैक्टिस काफ़ी ज़्यादा मैंने किया था, प्लस सिली मिस्टेक से मैंने काफ़ी ज़्यादा वर्कआउट किया था, तो उसी का रिजल्ट आया कि काफ़ी अच्छी रैंक आई।
ओके okay सो लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूं तो गौरव का रैंक 300 था, राइट?
Yes sir.
300 था और इन्होंने आईआईटी खड़गपुर में एडमिशन भी ले लिया था और ये ऑलरेडी स्टूडेंट भी थे एक्चुअली बोलूंगा मैं, क्योंकि फिर आपने उसको ड्रॉप आउट किया।
Yes sir. Yes sir.
तो अगर मैं बात करूं कि जैसे आपने आईआईटी में एडमिशन लगभग आई थिंक जून या जुलाई में लिया होगा या जुलाई अगस्त में लिया होगा?
इस जुलाई में लिया था, अगस्त में क्लास स्टार्ट हो गया था।
अगस्त में क्लास स्टार्ट हुई थी। तो फिर आपके माइंड में क्या चल रहा था उस समय कि अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर की जो आपने जो दिसंबर में डिसाइड किया कि मैं क्विट करके दोबारा एक गेट का अटेम्प्ट दूंगा, तो वो तीन चार महीने आपके माइंड में ऐसा क्या चला होगा?
एक्चुअली सर स्टार्टिंग में से था कि मुझे पी एस यूज़ में ही जाना था, तो ऑलरेडी था कि 300 रैंक पे पी एस यूज़ मिलने वाली थी नहीं, जो उस तरह के सिचुएशन थी उस टाइम।
हम्म हम्म
तो फिर मैंने एम टेक में ले लिया था। तो उस टाइम क्या हुआ कि आई ओ सी एल के इंटरव्यूज़ आए, तो आई ओ सी एल में क्या हुआ था कि ऑलमोस्ट उन्होंने 2500 रैंक तक कॉल किया था फॉर जनरल।
हम्म हम्म ओके।
तो उसमें मुझे लगा था कि वैकेंसीज काफ़ी ज़्यादा होंगी, तो मुझे लगा कि एक चांस बनेगा, तो मैंने अच्छे से प्रिपेयर किया था उस टाइम।
हम्म
जो भी थे मैंने प्रिपेयर किया था और जो भी मेरे एम टेक स्टूडेंट्स थे हम लोगों ने साथ में प्रिपेयर किया था।
हम्म हम्म हम्म
तो आई थिंक मेरा जस्ट एक या डेढ़ नंबर से एट द एंड मिस हुआ था आई ओ सी एल।
ओके हम्म
तो उस टाइम मुझे लगा कि नहीं, अब एक बार होता है ना कि आप में उम्मीद जग जाती है कि आपको पी एस यू मिल सकता है, तो फिर वो एक नंबर से वो जो मिस होता है तो फिर वो रिग्रेट रह जाता है।
हम्म यस यस
तो फिर अब तो फिर मैंने सोच लिया कि नहीं, मैं एक अटेम्प्ट दूंगा फिर गेट का।
हम्म ओके सो दिसंबर 21 में इन्होंने डिसाइड किया कि ये आईआईटी को क्विट करेंगे और ये 22 का जो अटेम्प्ट है वो फुल फोकस होके देंगे।
यस सर।
सो, एक मेरे ख्याल से कंटेंट तो आपको ऑलरेडी सब कुछ रेडी था, तो अब थोड़ा सा दो महीनों पे अपन फोकस करते हैं ताकि जो भी एस्पिरेंट्स आपको देख पा रहे हैं तो उनको थोड़ा सा एक अच्छा गाइडेंस मिले कि जो स्पेशली लास्ट की जो जर्नी होती है वही आपका जो रैंक डिसाइडिंग वाला जो फैक्टर होता है कंटेंट रेडी होने के बाद। सो वो दो महीने जो आपने किया जैन और दो महीने भी नहीं बोलूंगा मैं, तो लगभग एक महीने ही बोलेंगे, दो महीने ही बोल सकते हैं, ठीक है।
ऑलमोस्ट नहीं सर, दो महीने ही आप बोल लो। हाँ, दो महीने बोल सकते हैं।
तो दो महीने के बारे में प्लीज बताइए एस्पिरेंट्स जो आपको देख रहे हैं।
सर मैंने मेनली प्रैक्टिस की थी, मैंने जितने ज़्यादा टेस्ट लगा सकते थे मैंने लगाए थे। ऑलमोस्ट मैंने थर्टी टेस्ट मॉक टेस्ट लगाए थे उसमें, और मैं ट्राई कर रहा था कि मैं एनी हाउ मैं सिली मिस्टेक्स को रेक्टिफाई कर लूँ अपनी, क्योंकि मेरा था कि ऑलरेडी प्रैक्टिस पहले भी था और ऑलरेडी मेरे सब्जेक्ट्स कंप्लीट थे, तो ऑलरेडी मुझे पता था कि मैं क्या क्या मिस्टेक्स कर सकता हूँ, ये भी मुझे पता था।
हम्म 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 हम्म
बस उसे था कि मुझे कितना ज़्यादा मैं उसे कम कर सकूँ, तो उसी पे मैंने मेन फोकस किया था लास्ट के टू मंथ्स में।
हम्म।
सिर्फ मॉक टेस्ट दिए थे जितने ज़्यादा दे सकता था, रिवीजन कर रहा था और जो भी मतलब मिस्टेक्स थी उसे नोट डाउन कर रहा था।
हम्म। ओके। ओके। आ, मैं थोड़ा सा टेस्ट सीरीज पे आऊंगा, बट मैं ये आ, जानना चाहता हूं कि जैसे अपन वापस थोड़ा सा वापस अपन 2020 पे जाते हैं, फर्स्ट अटेम्प्ट आपका फेब में आपने एग्जाम दिया होगा, तो उस समय जो फर्स्ट टाइम आपने, जैसे आपने बताया कि सिलेबस कंप्लीट करके आपने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था, तो फर्स्ट टाइम जो आपने सिलेबस कंप्लीट किया था वो ऑलमोस्ट कौन से मंथ में कंप्लीट हो गया था आपका?
हम्म। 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 आई थिंक जो फर्स्ट मैंने सिलेबस कंप्लीट किया था वो नवंबर के अराउंड हो गया था मेरा। हाँ, कुछ कुछ सब्जेक्ट्स थे, कुछ कुछ टॉपिक्स थे जो मैंने दिसंबर में भी किए थे, थोड़े बहुत रह जाते हैं, लेकिन नवंबर तक मेरा।
नवंबर के अराउंड हो गया था। हम्म। ओके, ठीक है, मतलब ठीक है, मिड दिसंबर तक ऑलमोस्ट मान सकते हैं कि हो गया था।
हाँ। हाँ।
आ, तो उस समय आ, ओके, तो फिर उसके बाद आपने सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी दिया था कि उस समय भी आप सीधे मॉक टेस्ट पे आ गए थे?
एक्चुअली मैं सब्जेक्ट वाइज टेस्ट पहले से ही दे रहा था, तो ऑलरेडी मेरे हो चुके थे, तो उस टाइम मैंने बस मॉक टेस्ट ही दिया था।
ओके। ओके, ठीक है। तो ये आ, जो 20, 21 और 22 में डिफरेंसेस हुए, वो बस आप ये बोल रहे हैं कि थोड़ा सा मिस्टेक्स आपने पहले ज्यादा की और वो आपको अब समझ में आया एक्चुअली कि मिस्टेक्स मैं कहाँ कर रहा हूँ, तो वो आपने रेक्टिफाई किया, ऑलमोस्ट यही एक प्रोसेस रहा।
नहीं सर, और भी बोल सकता हूँ, जैसे कि एक तो सिली मिस्टेक्स वाला पार्ट हुआ, और अब ऑलरेडी आप एक सब्जेक्ट को बस दो या तीन बार पढ़ते हो तो आपके क्रिएटिविटी बढ़ जाती है सब्जेक्ट में, तो भी मेरे साथ एक फैक्टर था, क्योंकि अब आप फर्स्ट टाइम जब सारे सब्जेक्ट पढ़ते हो तो वो होता है कि आपका क्रिएटिविटी हर सब्जेक्ट में हर टॉपिक में उतना हाई नहीं रहता, तो वो धीरे धीरे बिल्डअप होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे जैसे मैंने प्रैक्टिस किया तो वो बिल्डअप हुआ, तो वो भी एक मेन फैक्टर था।
हम्म। हम्म। ओके, तो इसका मतलब है कि बहुत जो रिपीटेटिव प्रोसेस आपका हुआ कि एक ही सब्जेक्ट को आपने बहुत बार पढ़ लिया होगा, N number of times we can say, तो एक कंफर्ट लेवल आपका सब्जेक्ट में आ गया।
Yes sir.
तो इसको अपन लगभग ऐसे ही मैच कर सकते हैं कि जैसे कोई एक छोटा सा बच्चा होता है, वो ए बी सी डी जब पढ़ता है पहली बार तो वो अल्फाबेट को ए बी सी डी, वो एक एफर्ट लगता है। फिर आज की डेट में हम जैसे बात करते हैं, जब उसको यूज करना है, वो बच्चा जैसे जैसे यूज करते रहता है वो एक कंफर्ट लेवल आ जाता है। तो वैसा ही कुछ आ, आपने सब्जेक्ट में फील किया?
हाँ सर, कुछ तो था, और प्लस था कि जैसे जैसे टाइम बढ़ा तो कुछ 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 चीज़ें ऐड ऑन हुई, content wise add on हुआ था।
कंटेंट भी slowly add on definitely हुआ ही हुआ, तो कंटेंट भी एड ऑन होते गया, प्लस एक कॉन्फिडेंस भी और एक फील फैक्टर।
Yes sir. Yes sir.
आ, क्योंकि आ, आ, मुझे ये लगता है कि स्पेशली अगर मैं सिंगल डिजिट और सुपर बहुत ही स्पेशल अगर मैं रैंक वन की बात करूं तो गौरव, मेरे ख्याल से की फैक्टर्स बहुत कुछ ये होता है कि GATE exam को पहचानना, कि GATE exam को दिया कैसे जाता है, वो भी एक आर्ट बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है एक लेवल के बाद, क्योंकि टॉप 25, 50 जो भी स्टूडेंट्स होते हैं वो सब एक अच्छे, एक अच्छा कंटेंट रेडी होता है, एक ऑलमोस्ट एक अच्छे इंटेलिजेंट होते हैं।
हम्म।
ये जो डिफरेंशिएशन जो टॉपर्स के बीच में होता है वो आपको क्या लगता है, मतलब कहाँ होता है और आपने ऐसा क्या एग्जैक्टली किया कि आप वन एक्चुअली अचीव कर पाए?
एक्चुअली सर जो भी डिफरेंसेस होते हैं उसमें मुझे मेन लगता है वो आपका होता है एग्जाम एग्जीक्यूशन, कि आपका एग्जाम टेम्परमेंट कितना अच्छा है और उसके बाद आप उसे कितने अच्छे से एग्जीक्यूट करते हो एग्जाम में। क्योंकि एट द एंड जो रैंक वन और रैंक टेन होते हैं उसमें बस एक या दो क्वेश्चन का फ़र्क होता है।
यस,
एक या दो क्वेश्चन वो सही होते तो वो वन आ सकते थे, लेकिन वो एग्जाम टेम्परामेंट कौन वहाँ पे सबसे अच्छा एग्जाम प्रेशर को हैंडल कर सकता है, ये मेन डिफरेंस क्रिएट करता है।
यस, ओके, ओके, तो इसमें जैसे हम बोलेंगे तो आपने अपने आप को, जैसे स्पेशली हम इस अटेम्प्ट की बात करें जब आपको ऑल इंडिया रैंक वन आया, तो आपने अपने आप को कैसे मेंटली रेडी किया था?
कंटिन्यू।
तो लास्ट के वन मंथ में जो आप टेस्ट देते थे, दो टेस्ट के बीच में गैप क्या होता था, वो दो टेस्ट के बीच में जो गैप होता था उसमें आप क्या करते थे, वो थोड़ा सा बताएंगे।
हम्म। एक्चुअली मैं एक वीक में चार टेस्ट देता था, जैसे कि या तो एक दिन के गैप पे हो गया या कभी दो दिन के गैप पे हो गया, लेकिन मैं ट्राई करता था कि मैं एक वीक में एटलीस्ट चार टेस्ट दूँ। और टेस्ट देने का प्रोसेस रहता था कि मतलब टेस्ट एक बार दे दिया, फिर उसकी एनालिसिस वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि जो भी आप मिस्टेक्स कर रहे हो या फिर जो भी क्वेश्चन आपसे नहीं बन रहे हैं वो क्यों नहीं बन रहे वो आप देखो। अगर वो टॉपिक्स पे आपको लग रहा है कुछ रिवीजन की ज़रूरत है वो आप कर सकते हो। तो मेनली जो एक दिन होता है ना वो आप टेस्ट दो और उसकी एनालिसिस करो, वो पूरा दिन फोकस होना चाहिए। उसके बाद बाकी के दो दिन आप रिवीजन कर सकते हो कि सब्जेक्ट का। अगर आपको लग रहा है कि कुछ मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है तो शॉर्ट नोट्स आप के थ्रू आप रिवीजन कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो।
ओके, आ, तो इसमें आ, ये है कि फॉर एग्जांपल रिवीजन की अगर मैं बात करूं तो ठीक है, जैसे कि आपने आ, दो महीने में ही लास्ट में पढ़ाई की मेनली, क्योंकि कंटेंट आपका रेडी था, तो जो दो महीने की जब स्टार्ट किया आपने एक्चुअल, जब एमटेक छोड़ के जब आपने गेट पे फोकस किया, तो स्टार्ट कैसे किया आपने? सीधा टेस्ट से ही स्टार्ट किया कि पहले एक राउंड ऑफ रिवीजन, और रिवीजन को आपने कब कब किया वो आप बताइए स्टार्टिंग से।
नहीं सर, एक्चुअली मैंने डायरेक्ट टेस्ट सीरीज ही स्टार्ट कर दिया था सर, क्योंकि मैं मैं मुझे इतना पता था कि अगर मुझे प्रैक्टिस में रहना था, क्योंकि रिवीजन मुझे in the form of questions करना ज़्यादा अच्छा लगता था।
ओके।
तो मैं डायरेक्ट शॉर्ट नोट्स पे नहीं गया था, मैं क्वेश्चंस के फॉर्म में रिवीजन करता था। और अगर मुझे कुछ स्पेसिफिक लगता था कि मैं कुछ भूल रहा हूँ, कुछ कॉन्सेप्ट भूल रहा हूँ, तो उसे मैं स्पेसिफिकली शॉर्ट नोट से रिवाइज करता था। लेकिन ऐसा नहीं था कि मैंने फुल रिवीजन किया था, मैंने क्वेश्चंस के फॉर्म में मतलब रिवीजन किया था।
हम्म। ओके, सो क्वेश्चन सॉल्विंग पे ही मेन फोकस। तो जब आप क्वेश्चन सॉल्विंग पे मेन फोकस की बात कर रहे हो तो आई थिंक जो आपकी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होते हैं उसका आपने बहुत ही अच्छा यूज किया होगा, तो वो आपने कौन से अटेम्प्ट में बहुत अच्छा किया था और उसका कैसे यूज किया था, उसका क्या एडवांटेज मिला?
एक्चुअली सर जो मैंने फर्स्ट टाइम दिया था तो उस टाइम भी मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस काफ़ी सॉल्व किए थे, और सेकंड टाइम में भी मैंने कर लिए थे, तो थर्ड टाइम तक था कि मुझे सारे क्वेश्चंस याद भी हो गए थे।
ओके।
लेकिन उसके बाद भी मैंने उसे एक बार किया ही था, क्योंकि अगर क्योंकि जितने ज़्यादा आप करोगे ना उस उतने ज़्यादा आपकी क्रिएटिविटी अच्छी होगी।
हम्म। हम्म।
तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस अगर आप दो तीन बार कर एक्स्ट्रा भी कर लेते हो ना तो आपको बेनिफिट ही करेगा एट द एंड.
ओके। हम्म हम्म। हम्म।
तो इसीलिए मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस किए थे। और इस टाइम था कि थोड़ा सा मुझे आइडिया लग गया था कि मतलब गेट में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, क्योंकि आप टेस्ट सीरीज भी दोगे ना तो टेस्ट सीरीज में आपको थोड़ा सा five to ten percent part रहता है वो इरेलीवेंट रहता है, जो आपको पता है कि वो एक्चुअल GATE exam में नहीं आ सकता, तो वो आपको पिक करना पड़ता है कि कौन सा पार्ट रिलेवेंट है कौन सा इरेलीवेंट है।
ओके। ओके। हम्म। हम्म। हम्म।
तो रिलेवेंट पार्ट जो होता है उसमें कुछ क्वेश्चंस आपसे नहीं बन रहे हैं, तो उससे आप देख लो, उससे आप जो भी कंसेप्ट है वो आप ले सकते हो, और जो भी इरेलीवेंट पार्ट है उसे आप छोड़ दो।
हम्म। यस।
उसकी आपको टेंशन नहीं की नीड नहीं है।
ओके, तो ये जो रेलेवेंट और इररेलेवेंट आप बोल रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट मुझे हमेशा लगता है। तो ये जो इररेलेवेंट हम बोल रहे हैं, इररेलेवेंट का मतलब यहाँ पे मैं सिंपल वर्ड्स में बता दूं कि आ, ऐसा कुछ क्वेश्चन हम देखते हैं जो हमें लगता है कि एक बार आ चुका है बट अब नहीं आएगा, या टेस्ट सीरीज में आ गया बट ऐसा नहीं आना चाहिए GATE exam में।
लेंदी क्वेश्चंस
और कभी-कभी जो पीवाईक्यूज में भी ऐसे क्वेश्चंस दिख जाते हैं जो हमें लगता है कि अब नहीं आएंगे, तो वो इररेलेवेंट को एग्जैक्टली आप कैसे एकदम एकदम ही छोड़ देते थे या नोट करके कहीं रखते थे, आपके माइंड में कहीं होता था?
नहीं सर, कुछ जैसे कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे रहते हैं ना जो सिलेबस में ही नहीं है, GATE exam के सिलेबस में ही नहीं है, लेकिन वो टेस्ट सीरीज में आ जाते हैं, तो वो तो आने वाला है नहीं, वो तो वो तो आपका अलग से गया।
हम्म। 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 हम्म।
प्लस कुछ क्वेश्चन आपको लग रहे हैं जो बहुत ज़्यादा लेंदी हैं, मतलब सब्जेक्टिव टाइप के हो गए, जो मतलब उतना लेंदी पूछेगा नहीं, जिसमें मतलब कि नंबर ऑफ स्टेप्स बहुत ज़्यादा हैं, तो उस टाइप के क्वेश्चंस आप छोड़ सकते हो।
हम्म। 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 हम्म।
या फिर अगर आपको लग रहा है कि आपको लग रहा है कि आप बना लोगे, तो ऐसे कि एग्जाम में भी क्या होता है ना कि मॉक टेस्ट आप दे रहे हो तो आपको पता है कि आप बना लोगे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा टाइम लेगा, तो उस टाइप के क्वेश्चन में आप देख लो कि कुछ कंसेप्ट आपको लग रहा है कुछ अलग से नोट डाउन करने वाला, तो वो नोट डाउन कर लो, नहीं तो फिर लीव कर दो।
हम्म। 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 ओके, तो जैसे आप शॉर्ट नोट्स की बात कर रहे थे, तो आपने लास्ट में जैसे बीच में एक्चुअली तो आपने टेस्ट देना स्टार्ट किया, वो मैं समझ गया, और आपने बीच बीच में जैसे आपने बोला कि शॉर्ट नोट्स देखा, तो जो मेन नोट्स कभी आपने बनाए होंगे स्टार्टिंग में, तो उसकी नीड आपको लास्ट कब पड़ी थी या कब आपने लास्ट उसको देखा था, मेन वाले नोट्स की अगर मैं बात करूं तो?
हम्म। हम्म। लास्ट में थर्ड अटेम्प्ट की बात करूँ तो मैं मेन नोट्स तभी देखता था जब मुझे कोई बहुत स्पेसिफिक डाउट आ गया तो।
ओके।
तो ऐसे जनरली मैं शॉर्ट नोट्स में ही रेफर करता था, लेकिन अगर मुझे कुछ सब्जेक्ट्स में कुछ कंसेप्चुअल डाउट आ गया, कुछ बहुत स्पेसिफिक, तो उसके लिए मैं मेन नोट्स को देखता था।
ओके। हम्म। हम्म। ओके, और अगर मैं थोड़ा सा एग्जाम के और पास चलूं, क्योंकि दो ही महीने की आपकी जर्नी मेन रही है लास्ट अटेम्प्ट में, तो लास्ट मॉक टेस्ट आपने GATE exam के कितने दिन पहले दिया होगा?
I think sir मैंने थर्टी को दिया था सर, तीस तारीख को, और पाँच को फाइव फेब, फाइव फेब, हाँ।
ओके, और GATE exam कब था इस बार आपका? फाइव को था। सो थर्टी से फाइव के बीच में क्या आपने किया मतलब?
स्टार्टिंग में सर दो तीन दिन तो मैंने रिवीजन किए थे, जो भी थर्टी वन और फर्स्ट सेकेंड था, और लास्ट के दो तीन दिन मैं नहीं पढ़ा था कुछ।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने ट्राई किया था कि मैं अपने आप को जितना काम रख सकता हूँ उतना रखूँ, और उस टाइम मैंने पढ़ाई नहीं की थी लास्ट के टू थ्री डेज।
ओके। हम्म। हम्म। ओके, अ, अगर मैं जस्ट लास्ट के एक दो दिन की बात करूं, या स्पेशली जब आप गेट अ, मतलब एक रात पहले की बात करूं, अ, जब आपको पता था कि नेक्स्ट कल मेरा GATE exam है और एक तैयारी अपनी अच्छी थी, आपको पता था कि चांस तो बहुत अच्छा है, बट फिर भी अ, आपके माइंड में क्या चल रहा था उस समय?
हम्म। और उस टाइम तो रहता है सर आपका जब प्रिपरेशन अच्छा रहता है तो प्रेशर आप पे बहुत ज़्यादा रहता है परफॉर्मेंस का, क्योंकि आपके पास ऐसा रहता है कि एवरीथिंग टू लूज़, क्योंकि अगर आप प्रिपरेशन अच्छी की हो ना तो आपका वो मतलब दिखना चाहिए उस एग्ज़ाम के दिन में, तो वो प्रेशर एक अलग से रहता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो उसके लिए आप ट्राई करो कि अगर आप उसके बारे में ज़्यादा सोचोगे ना तो वो और प्रेशर डेवलप होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने क्या किया था कि मैं ट्राई कर रहा था कि खुद को किसी तरह से डिस्ट्रैक्ट रखूँ एग्ज़ाम के टाइम से, एग्ज़ाम से।
ओके। ओके। ओके।
ठीक है, तो एक दो दिन पहले आपने थोड़ा सा कुछ कि मैं कुछ अलग सोचता हूँ, एग्जाम के बारे में नहीं सोचूंगा, तो थोड़ा सा वो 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 प्रेशर नहीं आएगा।
नहीं सोचता हूँ। हम्म,
बट फिर भी जैसे सुबह आप GATE exam के लिए निकले घर से, तो तब तो पता था कि GATE exam देने जा रहे हो और तब तो आप उस चीज को नहीं हटा सकते थे।
हम्म।
तो अ, उस समय प्रेशर था एकदम, मतलब।
थोड़ा थोड़ा था सर, जैसे कि जैसे ही मैं सेंटर पहुंचा था ना, तो सेंटर पहुंचने पे वो प्रेशर उतना नहीं रहता, क्योंकि अगर आप घर पे रहते हो ना तो आप ज़्यादा सोचते हो, काफ़ी सोचने को मिलते हो, लेकिन जब आप at the in the moment में रहते हो ना तो उस टाइम वो प्रेशर उतना नहीं रहता।
हम्म। ओके। हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म। ओके।
तो वही था।
तो अ, अगर हम आपके तीन घंटे की जर्नी की बात करें तो अ, कैसा स्टार्ट हुआ इस बार आपका GATE exam, और आपकी जो प्लानिंग थी उसके अकॉर्डिंग जा रहा था कि डिफरेंट, मतलब अच्छा नहीं जा रहा था आपके अकॉर्डिंग?
हाँ सर, सर स्टार्टिंग में मैंने सोच लिया था कि मैं स्टार्टिंग के क्वेश्चन स्किप करूँगा, क्योंकि मुझे पता था कि मुझे मैंने सोच लिया था कि मैं स्टार्टिंग के वही क्वेश्चंस करूँगा जो मतलब बहुत ईजी वाले हैं।
हम्म।
तो मैंने एप्टीट्यूड से स्टार्ट किया था पेपर इस बार का। तो एप्टीट्यूड के जो स्टार्टिंग के एक दो क्वेश्चन थे वो थोड़े मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस थे, मतलब थोड़े लेंदी थे, तो मैंने स्किप कर दिया था स्टार्टिंग में ही, क्योंकि मैंने सोचा था मैं ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस लेके नहीं चला था, क्योंकि अगर आप एक्सपेक्टेशंस रख लोगे कि नहीं फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन से ही मुझे बनाना है, ये करना है, वो करना है, तो हो सकता है कि आप, अगर फर्स्ट क्वेश्चन टफ आ गया तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है आपका, तो वो कॉन्फिडेंस डाउन कर सकता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो इसलिए मैंने जो ईजी वाले क्वेश्चंस थे वो पहले कर लिए थे। तो मैंने फर्स्ट ट्वेंटी मिनट्स एप्टीट्यूड को दिया था, तो फर्स्ट ट्वेंटी में मेरे आठ बन गए थे, दो नहीं बने थे, तो वो दोनों मैंने मार्क फॉर रिव्यू कर दिए थे।
हम्म। ओके। ओके।
तो वो था कि क्वेश्चंस बनने वाले थे लेकिन थोड़े से लेंदी थे, तो उसको मैंने मार्क फॉर रिव्यू किया था।
ठीक है। हम्म। यस।
उसके बाद मैं टेक्निकल में गया था, तो टेक्निकल जल्दी जल्दी बनने लगा।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक एक घंटा मुझे लगा था, एक घंटे में मुझे आइडिया लग गया था कि पेपर इस बार का बहुत ईजी आ गया है।
ओके।
तो फर्स्ट गो में मैंने शायद दो घंटे मुझे लगे थे, तो फर्स्ट गो में मैंने forty eight to fifty questions कर लिए थे।
ओके। ओके।
उसके बाद फिर मैं मार्क फॉर रिव्यू वाले पे गया, तो वो सब सारे मैंने कर लिए।
हम्म।
तो आई थिंक लास्ट के मेरे फिफ्टीन मिनट्स बचे हुए थे, तो और एक या दो क्वेश्चन बचा हुआ था।
हम्म। ओके।
तो फिर मैंने लास्ट के एक दो क्वेश्चंस किए थे, तो एक क्वेश्चन था, एक ओपैम्प वाला क्वेश्चन था, तो उस पर मैंने मतलब कुछ अलग से कॉन्सेप्ट लगा दिया था, वो एक गलत हो गया, तो वो मैं अवॉइड कर सकता था, लेकिन मैंने उसमें चांस ले लिया था क्योंकि ऑलरेडी मेरे सिक्सटी फोर बन चुके थे, तो फिर एक मैं चांस ले लिया, तो वो गलत हो गया एट द एंड.
ओके। हम्म। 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 हाँ। ओके। ओके। तो अ, मतलब कि कुल मिला के अपनी प्लानिंग के अकॉर्डिंग सब कुछ ठीक जा रहा था और ये अच्छा गया। तो लगभग एक एग्जाम देते समय ही आपको एक आइडिया तो लग ही गया था कि मेरा एक गुड आने वाला है।
Yes sir.
तो अ, फिर भी मतलब क्या उस समय इतना लग गया था कि एकदम ही सिंगल डिजिट और वन आने की पॉसिबिलिटी है कि बस लग रहा था कि बहुत अच्छा गया है?
नहीं सर, उस टाइम तो था कि जब रिजल्ट जब निकला था मैं तो एट्टी प्लस तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, अब नाइन्टी प्लस तो उस समय था नहीं कि अब क्योंकि अब क्या सिली मिस्टेक्स होते हैं वो तो जब रिस्पॉन्स शीट आती है तो आपको पता चलता है।
हम्म। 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 यस। यस।
तो मैं अंडर हंड्रेड तो एक्सपेक्ट कर रहा था, इतना तो फिक्स था।
ओके। हाँ।
और फिर जब घर आया तो सॉल्यूशंस देखे तो फिर अंडर फिफ्टी का भी मैं श्योर हो गया कि अंडर फिफ्टी तो बनेगी, अब एकदम से वन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था।
हम्म। हम्म। ओके। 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 तो आ, मतलब फिर आई थिंक रैंक प्रेडिक्टर वगैरह में तब आपने डाल के देखा होगा, तब एक आइडिया लग ही गया होगा कि आप आई थिंक आपको दिखाई रहा होगा वन टू या थ्री ऐसा कुछ।
हाँ हाँ सर। हाँ सर। हाँ हाँ सर, तब मुझे लग गया था वन तो दिखा रहा था, तो उस टाइम तो मैं सोच लिया था कि चलो अब सिंगल डिजिट में तो बनेगी, तो बन जाएगी बनेगी।
हाँ हाँ। सिंगल डिजिट रैंक रैंक प्रेडिक्टर के बाद तो कंफर्म हो ही जाता है।
हम्म।
ठीक है। गौरव, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आ, बहुत बार मैंने ना एस्पिरेंट्स को देखा है कि आ, कुछ पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट या कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चंस के पीछे वो काफ़ी टाइम स्पेंड कर देते हैं, आ, जो कि किसी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे उतना ज़्यादा टाइम स्पेंड कभी नहीं होना चाहिए।
हम्म।
तो या एक हो सकता है कि उस पर टाइम स्पेंड करने की नीड नहीं थी, तो वैसे टॉपिक्स को आप आ, आप कुछ स्किप कर दिया करते थे कुछ की आप जो पढ़ाई करते थे तो आप हंड्रेड परसेंट सब टॉपिक्स को कवर करते थे?
नहीं सर, मैं ट्राई करता था ऐसे तो मैं सारे कंसेप्ट को कवर करता था, लेकिन मैं देखता था कि वो इम्पोर्टेंट है कि नहीं। अगर वो पी वाई क्यूज़ में आए हैं या फिर सिलेबस में है, मतलब पी वाई क्यूज़ में रेगुलरली आए हैं तो फिर तो उन्हें करना ही है, क्योंकि ज़्यादा चांसेस है कि वो पूछेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन कुछ कुछ अगर कुछ बहुत ही मतलब अलग से टॉपिक्स हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूँ पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में, तो पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में कम्यूटेशन आता है, तो कम्यूटेशन उतना ज़्यादा वो नहीं पूछते, मतलब जो GATE exam में होती है बहुत ही कम आता है, लेकिन टेस्ट सीरीज में आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा मतलब उसका एप्लीकेशन रहता है।
हम्म। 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 पूछते हैं। हम्म।
तो आप ट्राई करो कि ठीक है आपसे बन रहा है तो बन रहा है, लेकिन उस पर अगर ज़्यादा टाइम नहीं देने से अच्छा है कि आप उन टॉपिक्स पर जान मतलब ज़्यादा टाइम दो जो कि रेगुलरली आते हैं GATE में।
हम्म। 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 ओके। आ, तो जैसे आप, अगर मैं थोड़ा सा आपके स्कूल या कॉलेज के सेमेस्टर एग्जाम्स की बात करूँ तो आ, उसमें भी क्या आप हमेशा टॉपर्स में रहते थे? मतलब आप, आपका आपका बैकग्राउंड कैसा रहा है
हाँ सर, एकेडमिकली तो अच्छा रहा है सर, काफ़ी अच्छा रहा है सर।
एकेडमिकली? तो अपन मतलब हमेशा टॉप, हाँ, टॉप थ्री में रहते थे और कॉलेज में भी अपनी क्लास में आप रहते थे?
टॉप थ्री, टॉप थ्री में रहता था। हाँ, कॉलेज थ्री कॉलेज क्लास में।
ओके, ठीक है। आ, तो जैसे GATE exam भी हो गया और रैंक प्रेडिक्टर में भी चलो हमको लग रहा है कि यार टॉप सिंगल डिजिट जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो एक्चुअल जब रिजल्ट देखा आपने और जब एक्चुअल वन दिखा आपको, तो उसकी फीलिंग कैसे डिस्क्राइब करोगे?
एक्चुअली सर जब रिजल्ट आया तो एग्जैक्ट से तो वो नहीं मतलब होता है, मतलब एग्जैक्ट से आपको दो तीन दिन लगते ही है रियलाइज़ करने में कि एक्चुअली फर्स्ट रैंक आई है।
हाँ।
<laughs> तो स्टार्टिंग में तो उतना कुछ नहीं फील हुआ सर।
हम्म।
वन आई क्योंकि अब वन दिखा रहा था ना, तो अब बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन हो गई थी कि वन ही आएगी।
हम्म। हम्म।
तो जब क्योंकि वो सरप्राइज एलिमेंट रहा नहीं, क्योंकि अब पहले था कि रैंक प्रेडिक्टर्स नहीं थे तो सरप्राइज एलिमेंट रहता था, तो इस बार सरप्राइज एलिमेंट था ही नहीं वो।
हाँ। यस यस यस, हाँ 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 हाँ। थोड़ा सा कम, ओके, कम हो गया था तो।
हाँ, तो वो उतनी एक्साइटमेंट नहीं होती।
अच्छा, मतलब ठीक है, ऑलमोस्ट एक रैंक प्रेडिक्टर के बाद हो ही गया था और एक आइडिया लग ही जाता और रैंक प्रेडिक्टर से स्पेशली वन टू थ्री फोर वाली चीजें तो लगभग क्लियर हो ही जाती है, क्योंकि जिसका भी इतना अच्छा जाता है वो सारे प्रेडिक्टर्स में जाके चेक करता ही है।
हाँ। हाँ सर। हाँ सर, क्योंकि वो ऑल ऑलमोस्ट हाँ सर, क्योंकि ऑलमोस्ट आपको ट्वेंटी डेज पहले ही पता चल जाता है कि ऑलमोस्ट वन ही बनेगी या टू थ्री बनेगी, तो ना।
हम्म। हम्म। ओके, ग्रेट। तो अगर हम अ, इसमें बात करें कि जैसे आप बहुत ही एक ठीक है, मे बी सेकेंड या थर्ड अटेम्प्ट आपको लग गया, बट फर्स्ट और सेकंड अटेम्प्ट में भी एक अच्छा रैंक आपने हासिल किया था और आईआईटी में आप एमटेक कर भी रहे थे। तो फिर भी जैसे आप इतने मुझे एक बहुत ही सिंसियर और एक डेडिकेटेड एक तरीके के स्टूडेंट आप हो, तो आप, आपको मोटिवेशन जो सेल्फ एक है वो कहाँ से आती है आपको मोटिवेशन, ये क्या है आपके लिए मोटिवेशन?
एक्चुअली सर मेरे लिए सबसे बड़ी मोटिवेशन है ये है कि मैं मुझे इलेक्ट्रिकल अच्छा लगता है सर, क्योंकि मैंने जो भी ब्रांच सेलेक्ट किया था इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, ये अपने चॉइस से लिया था।
ओके। हम्म। हम्म।
अगर मुझे उस टाइम कोई कंप्यूटर साइंस भी लेता था तो मैं नहीं लेता।
हम्म। हम्म।
तो मुझे अच्छा लगता है अपने सब्जेक्ट्स में मतलब अच्छा करना, मतलब टेक्निकली मैं स्ट्रांग बनना चाहता हूँ अपने सब्जेक्ट्स में।
हम्म। हम्म।
और गेट ही ऐसा एक एग्ज़ाम है जो कि मतलब आपका टेक्निकल काफ़ी अच्छे लेवल पे वो चेक कर लेते हैं, तो इसीलिए मुझे गेट की प्रिपरेशन अच्छी लगती है।
हम्म। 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 ओके। अपनी प्रिपरेशन के ड्यूरेशन में क्या कभी आ, कोई सब्जेक्ट में टेक्स्ट बुक वगैरह भी आपने रेफर किया?
और सर जनरली तो मैं टेक्स्ट बुक्स रेफ़र नहीं किया हूँ।
ओके।
अब कोई स्पेसिफिक बहुत डाउट्स आ गए तो उसके लिए मैंने रेफ़र किए हैं।
हम्म। स्पेसिफिक।
हाँ।
अब बाकी अ, मतलब गेट का फंड एक्चुअली अलग ही होता है ना, मतलब कि जैसे फॉर एग्जांपल GATE ACADEMY का जीडी कोर्स था, उसको देख के जो भी आपने कंटेंट रेडी किया, तो जस्ट अगर हम अ, बात करें तो अ, मतलब एक टेक्स्ट बुक की नीड एक्चुअली देखा जाए तो गेट को क्रैक करने के लिए नहीं है।
जनरली नहीं है सर, कुछ आपको कुछ डाउट्स है ऐसे कि कुछ स्पेसिफिक डाउट्स आ गए उसके लिए।
हम्म। पर्टिकुलर टॉपिक्स के इन जनरल अगर मैं बात करूं कि पूरा कोई टेक्स्ट बुक से पढ़े तो ऐसा गेट के लिए मतलब अपन सजेस्ट भी कभी नहीं करेंगे शायद।
हाँ। नहीं सर। नहीं सर, मैं मैं तो नहीं करूँगा सर, क्योंकि अ, क्योंकि अ, सर ये टेक्स्ट बुक्स में क्या है ना कि आपका थोड़ा टाइम ज़्यादा लग जाता है, स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स आप पढ़ोगे तो।
ओके। हाँ, मतलब टेक्स्ट बुक से पढ़ना बहुत ही टफ होता है मतलब।
हाँ हाँ, लेकिन अगर कोई कोई अगर सेकेंड ईयर में कर रहा है ना तो वो रेफर कर सकता है थोड़ा सा, लेकिन अगर किसी को बहुत ही तुरंत रिजल्ट चाहिए तो उसके लिए तो कोचिंग्स मटेरियल बहुत सही है।
हम्म। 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 डेफिनेटली। हाँ, और जो आप स्पेसिफिक टाइम की भी बात बोल रहे हो तो उसमें थोड़ा सा टाइम भी लगेगा क्योंकि टेक्स्ट बुक को पढ़ना अपने आप में डिफिकल्ट टास्क होता है।
हाँ। हाँ।
और आ, बहुत सारी टेक्स्ट बुक बहुत अच्छी भी होती है, बट अगर हम गेट की बात करें तो गेट कोई टेक्स्ट बुक को देख के कोई सिलेबस बनता नहीं है, तो कुछ ना कुछ चीजें एक बहुत अच्छी टेक्स्ट बुक में भी कमी हो सकती है जो कि आपको कहीं ना कहीं अगेन जाके पढ़ना पड़ेगा।
Yes sir.
Okay. NPTEL lectures वगैरह काफी लोग देखते हैं, तो क्या आपको कभी देखने की नीड पड़ी एज सच?
जनरली तो मैंने नहीं देखा है, बट अगर कुछ स्पेसिफिक रहे तो वही बात हो गई, कुछ स्पेसिफिक लग, मुझे लगा तो मैंने देखता था, ऐसे तो मैंने नहीं देखा है एनपीटीएल लेक्चर्स।
हम्म। हम्म। ओके। सो गौरव, जैसे कि फर्स्ट टाइम जब आप प्रिपरेशन कर रहे थे तो आप कॉलेज गोइंग स्टूडेंट थे, मतलब आप अपने फाइनल ईयर में थे, तो आ, उस समय जब आपने आ, जो गेट के आ, जो गेट के सब्जेक्ट्स आप पढ़ रहे थे तो उस समय आपका शेड्यूल कैसा रहता था, एक साथ आप कितने सब्जेक्ट को हैंडल करते थे और उस समय का आपका शेड्यूल कैसा था?
उस टाइम तो था सर कि जो भी आपके क्लासेस होते हैं कॉलेज के क्लासेस, तो स्टार्टिंग में कि सुबह तो क्लासेस होती थी, तो मैं शाम में आता था।
हम्म।
तो उस टाइम था कि मैं ट्राई करता था कि दो या तीन घंटे ही पढ़ूँ, जैसे कि मेरा रात का ही रहता था जनरली पढ़ने का, क्योंकि उस टाइम मुझे टाइम लगता था, क्योंकि आपके लैब्स होते हैं, असाइनमेंट्स होते हैं, ये सब वर्क भी होते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैं दो दो से तीन घंटे रोज़ पढ़ता था।
हम्म।
मैं ट्राई करता था कि मैं कंसिस्टेंटली पढ़ूंगा, लेकिन दो तीन ही घंटे पढ़ूंगा, उससे ज़्यादा मुझे टाइम मिलता भी नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं बस वही टाइम मतलब लगाता था।
हम्म।
लाइक
ओके।
और जैसे टेस्ट सीरीज के डेफिनेटली बहुत सारे एडवांटेजेस होते हैं, आप कुछ मेन एडवांटेजेस बताइए कि आपको टेस्ट सीरीज जो आपने दी इतनी सारी, उसका क्या एडवांटेज मिला टेस्ट सीरीज से?
हम्म। सर जो सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आपको अपने वीक एरियाज़ पता चलते हैं कि क्या आपके वीक एरियाज़ हैं, तो वो आप एक फिगर आउट कर सकते हो। दूसरा आपका है कि आपकी स्पीड अच्छी हो जाती है, क्योंकि अगर आप नॉर्मल क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, अगर आप बुकलेट से सॉल्व करते हो ना, तो आपके पास एक कोई टाइम बाउंड नहीं नहीं रहता कि आपको इतने टाइम में इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। लेकिन जब आप टेस्ट सीरीज देते हो ना, तो एक टाइम बाउंड रहता है कि आपको इतने टाइम में इतने क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो वो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जब GATE exam की बात करते हैं, क्योंकि GATE exam में स्पीड मैटर करती है।
यस यस
तो अगर आप टेस्ट सीरीज दे रहे हो ना, तो आपकी स्टार्टिंग से ही वो हैबिट बन जाती है क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व करने की।
हम्म हम्म हम्म
और टेस्ट सीरीज़ में एक होता है कि आपको कंपटीशन का भी आइडिया लग जाता है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा लोग टेस्ट सीरीज़ देते हैं, तो फिर वो भी आपको काफ़ी मैटर करता है।
हम्म Okay great. So Gaurav, actually क्या है कि हमें जो अभी आपको जो एस्पिरेंट्स अभी देख रहे हैं uh, उसमें से एक पार्ट एस्पिरेंट ऐसा है जो कि अभी थर्ड ईयर में अपना GATE अटेम्प्ट देगा, एक बच्चा ऐसा होगा जो कि अभी फाइनल ईयर में अपना GATE 23 देगा, और एक ऐसा होगा जो कि आपका पास आउट होगा। तो पहले अगर एक आपको मैं चाह रहा हूं कि आप एक छोटा छोटा मैसेज या गाइडेंस या मोटिवेशन आप तीनों को अलग अलग दें, तो पहले अगर अपन स्टार्ट करें कि कोई अगर अभी थर्ड ईयर में देने वाला है तो वो क्या फोकस करना चाहिए, उसको आप क्या गाइडेंस देंगे और उसको आप क्या मोटिवेशन देंगे जो भी थर्ड ईयर में GATE देगा 23 में।
हम्म। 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 सर थर्ड ईयर वालों के तो मैं ही बोलूँगा कि आप ट्राई करो कि आपका जो भी अटैम्प्ट है, जैसे कि थर्ड ईयर में अटैम्प्ट, तो आप फुल एफर्ट के साथ करो। आप ये मत सोचो कि मेरे पास नेक्स्ट ईयर है, आप ट्राई करो कि जो भी मेरा बेस्ट है वो इसी अटैम्प्ट में निकलना चाहिए। तो ऐसे आप सोचोगे ना, तो फिर आप अपने आप को एक अच्छा, बहुत अच्छा चांस दोगे। या तो आप थर्ड ईयर में अच्छा कर रहे हो तो बहुत सही है, तो अगर आप अपना बेस्ट अगर इसी अटेम्प्ट में दे देते हो ना, तो फिर आपके फोर्थ अटेम्प्ट में आपके चांसेस बहुत अच्छे बढ़ जाएंगे अच्छे रैंक करने के।
हम्म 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 ओके तो जो एक्सपीरियंस बेसिकली उनको मिलेगा वो बहुत ही ज्यादा होगा, और फुल अटेम्प्ट अगर देने के बाद एक साल और बचता है तो उसमें वो सारी कमियों को अपनी दूर कर सकते हैं, रेक्टिफाई कर सकते हैं।
हाँ। हाँ, रेक्टिफाई कर सकते हैं।
करेक्ट। तो जो और स्पेशली अभी जो फाइनल ईयर में है और वो अभी 23 में GATE देना चाहते हैं, तो कॉलेज के साथ बैलेंस आउट करते हुए उनके लिए क्या गाइडेंस या क्या मोटिवेशन?
फाइनल ईयर वालों के साथ तो होता है कि उन लोगों को प्लेसमेंट्स ही देखने रहते हैं, तो एक प्लेसमेंट्स का हो जाता है, तो फिर अब वो उन पर डिपेंड करता है कि अब वो किस तरह से उसको मैनेज करते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और मैं तो बोलता हूँ कि आप ट्राई करो कि आप सिलेबस जितना जल्दी कर सकते हो वो कर लो, क्योंकि लास्ट के आपको दो से तीन महीने टेस्ट सीरीज़ में देने ही चाहिए, क्योंकि वो नहीं दोगे तो फिर आपको कुछ वीक एरियाज रह जाएंगे, वो आपको पता नहीं चल पाएंगे, वो एक GATE exam में आ गए तो फिर वो आपके मार्क्स ख़राब कर सकते हैं।
हम्म यस यस हम्म हम्म हम्म
तो मेन ये है कि आप सिलेबस कंप्लीट कर लो पहले और टेस्ट सीरीज़ पे आ जाओ, जितना ज़्यादा टेस्ट दोगे उतना आपके लिए बेटर है।
हम्म ओके और फिर ऐसे भी कुछ एस्पिरेंट्स हो सकते हैं जो कि पास आउट अभी जस्ट हुए होंगे, आई मीन 22 में और 23 में अपना अटेम्प्ट देंगे, या अभी जस्ट उनकी भी कंप्लीट होने वाली होगी, तो हो सकता है उनमें से कुछ लोगों का हो चुका होगा कंटेंट रेडी या कुछ का नहीं हुआ होगा, तो वो लोगों को अपने समय का कैसे यूज करना चाहिए जब पूरा दिन उनके पास होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज नहीं है तो मई या जून में उनके सेमेस्टर exams एंड होंगे, तो जब फुल डे अवेलेबल है आपको सिर्फ गेट पे फोकस करना है, तो उनके लिए क्या आप सजेशन या मोटिवेशन या गाइडेंस?
हम्म। हाँ सर, कुछ लोग होंगे जिनके मतलब कंटेंट सारा रेडी होगा, तो कंटेंट रेडी होगा तो उनको तो बस है कि बस रिवीजन करना है, रिवीजन करना है और प्रैक्टिस करनी है जितनी ज़्यादा हो सके।
हाँ। हम्म।
तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और एट द एंड आपका होता है कि अगर आपके कंटेंट रेडी है, प्रैक्टिस भी अच्छी है ना, तो फिर at the end rank improve करने के लिए या रैंक अच्छी लाने के लिए ना आपका एग्जाम टेम्परामेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके लिए मेन टेस्ट सीरीज ही है, क्योंकि ऐसा कुछ अलग से नहीं होता कि मतलब आपका मतलब वहाँ पर कुछ चमत्कार हो जाएगा।
हम्म। यस।
आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका एग्जाम टेम्परामेंट इंप्रूव करेगा।
हम्म।
तो मैं तो बस वही बोलूँगा कि आप प्रैक्टिस करो और अपने आप पे बिलीव रखो कि मेरा अच्छा ही होगा।
हम्म हम्म हम्म।
अगर आप मेहनत करोगे तो आपका अच्छा ही होगा।
ओके, तो ऑल इन ऑल अगर मैं बोलूं तो कुल मिला के बात यह है कि आपको आ, बहुत अच्छा रैंक लाना है तो टेस्ट सीरीज देनी है।
Yes sir.
टेस्ट सीरीज अगर बहुत सारी देना चाहते हो तो फिर आपका सिलेबस कंप्लीशन टाइम पे होना चाहिए।
Yes sir.
और ऑब्वियस सी बात है कि मल्टीपल टेस्ट सीरीज, एक दो तीन टेस्ट सीरीज के बीच बीच में आपको रिवीजन भी करना है। सो ऑल इन ऑल ये स्ट्रेटेजी मेरे को लग रहा है कि बस कि टाइम पे सिलेबस कंप्लीशन हो, आप रिवीजन के लिए शॉर्ट नोट्स रेडी हो जो कि आप रिवीजन अच्छे से कर पाएं, और जिसको कि आप time to time test series के साथ अच्छे से कंबाइन करके एक सुपर्ब रिजल्ट लेके आ सकते हैं।
हम्म। Yes sir.
So at the end जैसे कि GATE ACADEMY से आप बोल रहे हो कि थोड़ा सा स्टार्टिंग में uh, जो आपने स्टार्ट किया था वो यूट्यूब के लेक्चर्स एंड ऑल देख के, तो uh, कुल मिला के मतलब uh, जो GATE ACADEMY का आपके uh, मतलब ये रैंक में क्या कंट्रीब्यूशन आप मानते हैं?
सर काफ़ी रहा है सर, क्योंकि जो भी मैंने स्टार्ट किया था, जो बेस स्टार्ट हुआ था वो GATE ACADEMY से ही किया था। आप कितनी बड़ी इमारत बना लोगे अगर आपकी बेस ही स्ट्रांग नहीं रहेगी तो फिर कैसे होगा।
हम्म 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 ओके, तो एक जो स्टार्टिंग और जो बेस जो बना था वो ओके ओके ठीक है।
तो बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन हाँ, बेस के लिए तो मैं बोलूँगा सर।
सो, काफ़ी सारी बातें हमने जानी गौरव के बारे में, आपके एंड से मैंने काफ़ी कुछ इनसे सब पूछने की कोशिश की और मैंने uh, सोचा कि आप लोग के माइंड में जो भी क्वेश्चंस होंगे वो सब मैं इनसे पूछ डालूं और मैंने पूछा है। आई होप कि आपके सारे आंसर्स फुलफिल हो गए होंगे। So once again Gaurav, many many congratulations from GATE ACADEMY family.
Thank you sir.
अच्छा, एक जस्ट एक लास्ट, चलो ठीक है ये पूछ ही लेते हैं आ, कि अभी जैसे ऑल इंडिया रैंक वन आपका है तो सारे ऑप्शंस आपके पास हैं, मास्टर्स आप कर सकते हैं, पीएसयूज आप जा सकते हैं, तो आपने अपने लिए क्या डिसाइड करके रखा है?
सर मैंने तो पब्लिक सेक्टर्स का ही सोचा है सर, क्योंकि ऑलरेडी मैं एमटेक ड्रॉप कर चुका हूँ, तो पब्लिक सेक्टर के लिए ही किया था।
ओके। हम्म हम्म ओके, तो पीएसयूज आप जाना चाहते हैं, ठीक है।
Yes sir.
जस्ट वो एक कहाँ पे आपका और ठीक है, वो जस्ट अपना मिस आउट हो गया था। So so Gaurav, so thank you so much for taking out this time and GATE ACADEMY family की ओर से मैं एकदम आपको बेस्ट विशेस करता हूँ कि ये तो जस्ट एक एक छोटा सा माइलस्टोन है आपकी लाइफ में और आगे ऐसे बहुत बड़े बड़े माइलस्टोन्स आएंगे और GATE ACADEMY आपके लिए हमेशा बेस्ट विशेस करता है और GATE ACADEMY की कोई भी कभी भी नीड आपको पड़ती है तो GATE ACADEMY is always with you.
Thank you sir.
Thank you Gaurav.
Thank thank you sir, thank you so much.